Hello students, स्वागत है आपका Pie Classes by Sachin Malik में। आज का टॉपिक क्लास नाइन्थ के लिए Worksheet no. 81, वही चैप्टर 13 हमारा चल रहा है रिवीजन में, surface area and volume. 44 जो वर्कशीट थी उसके ऊपर है कोन वाली, जिसमें C S A and T S A, curved surface area यानी वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल और संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल जो होता था, मैं आपको एक बार रिवाइज करा देता हूँ। ये हमारा होता था कोन, ये आपको शेप पता है सबको। This is R, this is height and this is slant height. पहले तो आर एच, एच और एल, इनमें भी एक रिलेशन होता था कि L square is equal to H square plus R square. ये पाइथागोरस थ्योरम की हेल्प से था। C S A, C S A का फार्मूला होता था हमारे पास पाई आर एल, जिसमें नीचे का सर्कुलर बेस शामिल नहीं होता था। और टी एस ए यानी टोटल सरफेस एरिया या संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल बोलेंगे जिसको हम, वो होता था pi R into L plus R. तो ये हमारे फार्मूले हैं जो इसमें यूज होने वाले हैं आज की वर्कशीट में। चलिए करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। देखो क्या था, height of the cone with diameter, diameter दे रखा है यानी रेडियस निकल जाएगी, और स्लैंट हाइट, ये चीज़ दे रखी है, तो इसकी हाइट हमें फाइंड आउट करनी है। आइए करते हैं इसको। तो क्या है, ये हमारा कोन है, इसका आपको डायमीटर गिवन है। डायमीटर कितना है, 10 सेंटीमीटर। तो यहाँ से हमारे पास रेडियस निकल गई, रेडियस क्या हो गई 5 सेंटीमीटर, और स्लैंट हाइट यानी एल, एल हमारे पास है 13 सेंटीमीटर। ठीक है, तो पूछ क्या रहा है, ये हाइट पूछ रहा है, एच पूछ रहा है हमारे पास। तो फार्मूला आपको पता ही है क्या होता है, L square is equal to H square plus R square. तो एल स्क्वायर यानी 13 का स्क्वायर, एच हमें पता नहीं है, आर यानी कि 5 का स्क्वायर। तो ये 169 H square plus 25, 25 उधर जाके माइनस हो जाएगा तो ये 144 बचेगा। एच स्क्वायर 144 किसका स्क्वायर होता है, 12 का स्क्वायर होता है, एच स्क्वायर। तो स्क्वायर से स्क्वायर कट गया, एच की वैल्यू आ गई हमारे पास 12 सेंटीमीटर। तो सभी क्वेश्चन में एक लाइन तो आपको ज़रूर लिखनी है ऊपर कि फिगर इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, फिर सारी डायमेंशन हम फिगर में ही शो कर देते हैं और सीधे क्वेश्चन हम करना शुरू कर देंगे। Next question, find the area of the canvas required for a conical tent. देखो कोनिकल टेंट में नीचे तो ज़मीन होती है, यानी सर्कुलर बेस का एरिया तो हमें नहीं चाहिए, तो हमें खाली ऊपर ऊपर जो गोल हिस्सा होता है टेंट का उसका ही निकालना, और वो क्या होता है हमारा कर्व्ड सरफेस एरिया, उसकी स्लैंट हाइट और रेडियस यानी एल और आर तुम्हें दे रखा है। तो एरिया ऑफ कैनवस यानी कि एरिया ऑफ कैनवस ये, ये क्या होगा हमारे पास, पाई आर एल होगा, सीधा सा फार्मूला है, यानी बाईस बटे सात, आर हमारा सात है, सॉरी are to है और हाइट सेवन है, सेवन से सेवन कट गया तो बाईस दूनी चवालीस, तो चवालीस आ गया। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अब टोटल सरफेस एरिया निकालना है जिसकी रेडियस यानी आर ये है और स्लैंट हाइट यानी एल ये है। तो टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, पाई आर ब्रैकेट में एल प्लस आर. तो बाईस बटे सात, आर हमारा सेवन है और ये तेरह प्लस सेवन, सेवन से सेवन कट गया तो बाईस गुना में बीस, ये हो जाएगा चार सौ चालीस। तो ए इज़ द आंसर. तो ये तीन क्वेश्चन हमारे कंप्लीट होते हैं। चलिए चलते हैं आगे की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर करेंगे अब हम। कहता है the area of the base of right circular cone having radius, ये रेडियस हमारे पास आर, आर कितना है थ्री पॉइंट फाइव, यानी कि इसको पैंतीस बटे दस सेंटीमीटर भी लिख सकते हैं। तो एरिया ऑफ द बेस देखो, जैसे इस वाले में आपको ब्लू कलर दिखाई दे रहा है ना, एरिया ऑफ बेस सिर्फ ये होता है और ये ब्लू कलर क्या है, सर्कल है। तो एरिया ऑफ बेस जब हम इसको निकालेंगे of right circular cone is equal to pi r square, pi r square का मतलब बाईस बटे सात, आर दो बार आ जाएगा, पैंतीस बटे दस और पैंतीस बटे दस, सात से काट दिया पाँच, पाँच से काट दिया दो, दो से काट दिया ग्यारह, ऊपर आ गया तीन सौ पिचासी बटे दस, दस से काटोगे तो यहाँ पॉइंट लग जाएगा, तो बी इज़ द आंसर. तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फोर भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है ये जो फिगर गिवन है ये वाली, देखो तुम्हें डायमीटर दे रखा फोर्टीन, तो यहाँ से हम रेडियस निकाल देंगे, रेडियस ये हो गई, रेडियस क्या हो जाएगी सेवन सेंटीमीटर। ये हमारे पास क्या है, एच है। तो एरिया ऑफ बेस पूछ रहा सबसे पहले, तो एरिया ऑफ बेस कैसा, सर्कुलर, यानी कि पाई आर स्क्वायर, फार्मूला लग जाएगा हमारे पास। तो बाईस बटे सात गुणा आर, सात गुना सात, सात से सात से कट गया, एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। आगे कहता सी एस से और टी एस से, जिसमें एल भी चाहिए हमें, तो सबसे पहले एल निकाल लें अब हम। तो देखो एल कैसे निकलेगा, L square is equal to H square plus के आर स्क्वायर. एच कितना है, चौबीस का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, ठीक है। ये पाँच सौ छिहत्तर, ये उनचास, छः सौ पच्चीस हो गया। छः सौ पच्चीस क्या होता है, पच्चीस का स्क्वायर। तो एल स्क्वायर जो आ गया पच्चीस का स्क्वायर आ गया, तो यहाँ से स्क्वायर से स्क्वायर कट गया, एल इज इक्वल टू पच्चीस, ये आ गया एल पच्चीस। बस, तो सिंपल, ये हमें पता ही है क्या होता है, पाई आर एल, बाईस बटे सात गुना सात गुना पच्चीस, सात से सात कट गया, पाँच सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। चलो जी, total surface area pi r L plus R, बाईस बटे सात गुना सात और एल यानी पच्चीस प्लस सात, तो सात से सात कट गया, ये बत्तीस आ जाएगा, बत्तीस को बाईस से गुना कर लो तो बत्तीस दूनी चौंसठ और बत्तीस दूनी चौंसठ और छः सत्तर, तो सात सौ चार सेंटीमीटर स्क्वायर। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा कंप्लीट होता है। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे अब हम। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कहता है, Razak uses a thick sheet of paper and prepare a cap of the shape cone. ठीक है, कोन, जैसे ये कोन हमारा बना हुआ है, चलो हम इसकी थोड़ी सी अलग फिगर बना देते हैं क्योंकि उसमें तो हमें डायमेंशन दे रखी हैं। तो कहता है the radius of the cone, यानी ये आर, आर हमें दे रखा है six centimetre and height of the cone यानी ये एच, एच हमें दे रखा है eight centimetre. Find the surface area of the cone. तो देखो जो कैप होती है वो नीचे से तो खाली होगी, यानी कि सिर्फ ऊपर ऊपर वाला हिस्सा, और इसको हम सी एस से कहते हैं। तो सी एस ए के लिए हमें एल भी पता होना चाहिए। अब एल हमारा निकालने का फार्मूला यही है, ठीक है। तो एच आठ का स्क्वायर यानी कि चौंसठ, आर का स्क्वायर छत्तीस, ये हंड्रेड हो गया, हंड्रेड होता है टेन का स्क्वायर, तो एल आ गया हमारे पास टेन सेंटीमीटर, क्योंकि स्क्वायर से स्क्वायर कट जाएगा। बस surface area of the cap, ठीक है। अब लिख दो surface area of cap pi R L, pi R L का मतलब बाईस बटे सात गुना छः और गुना दस, तो ये हो जाएगा तेरह सौ बीस बटे सात सेंटीमीटर स्क्वायर। इतना ही छोड़ दो या डिवाइड करके लिख दो पॉइंट में, जैसा तुम्हारा मन करे। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन कहता find the surface area of the conical cap having height, height जो है डायामीटर के इक्वल है। देखो ये बना लेते हैं हम, ठीक है, ये हमारा डायमीटर है, डायमीटर हमने मान लिया टू आर, तो रेडियस हमारी क्या हो जाएगी, आर हो जाएगी, ठीक है, और ये हो गया हमारा एच। तो एच जो है वो डायमीटर के इक्वल है, तो H is equal to two R, ये तो हमारा आ गया। और स्लैंट हाइट हमें दे रखी है, यानी एल हमें गिवन है। एल कितना गिवन है हमको, सेवन रूट फाइव सेंटीमीटर। तो सरफेस एरिया निकालना है। अब हमारे पास सिर्फ आर और पता होना चाहिए, फार्मूला वही है एच स्क्वायर और आर स्क्वायर। तो एच को मैं टू आर लिख सकता हूँ, तो टू आर का स्क्वायर देखो ऊपर गिवन है, तो ये हो जाएगा फोर आर स्क्वायर और आर स्क्वायर, इधर एल की वैल्यू रखते चलो सेवन रूट फाइव का स्क्वायर, इसको हम निकालेंगे तो उनचास और उसका बन गया फाइव, इसको ऐसे रहने दो, उनचास इंटू फाइव ये हो गया फाइव आर स्क्वायर, फाइव से फाइव कैंसिल, इसको सेवन का स्क्वायर लिख सकते हैं, ये आर का स्क्वायर कट गया, आर की वैल्यू आ गई सेवन। बस अब surface area of the cap निकलवा लो, सरफेस एरिया निकलवा रहा ना, तो क्या हो जाएगा पाई आर एल यानी कि बाईस बटे सात, आर कितना आ गया भाई सात और सेवन रूट फाइव, सेवन से सेवन कट गया, बाईस सत्ते एक सौ चौवन root five centimetre square is your answer of question number कौन सा कर रहे थे हम, सेवेंथ क्वेश्चन कर रहे थे।
चलिए क्वेश्चन नंबर एट, अब दे रखा है देखो C S A of conical tank, देखो कितना आसान क्वेश्चन है। सी एस ए यानी कर्व्ड सरफेस एरिया हमें दे रखा है, अदरवाइज हमें क्वेश्चन में निकालना पड़ता है, है ना? और जो कर्व्ड सरफेस या जो टेंट है और टेंट जिस कैनवस से बना है उसका रेट हमें पता है seventeen rupees per square metre. Find the, सिर्फ क्या करना है, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करना है। सीधा लिखेंगे total cost of the canvas is equal to पैंतालीस सौ छब्बीस गुणा सत्रह, जो भी गुणा करके तुम्हारा आएगा उतने रुपीज इज द आंसर। अब गुणा करना तो आपको ये आता ही होगा ना, नाइन्थ क्लास में हो बेटा आप, ठीक है, तो ये आप कर लो, बहुत ईजी क्वेश्चन दे दिया ये वाला। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the slant height and base diameter, ये रहा स्लैंट हाइट एंड बेस का जो डायमीटर है वो 25 और 14 है, ठीक है। स्लैंट हाइट जैसे यही मान लिया, एल इसी में ले लेता हूँ मैं, इनको भूल जाओ अभी, ये हमें दे रखा है। एल जो है 25 दे रखा है हमें, और बेस का जो डायामीटर है वो 14 मीटर ही है, जैसे ये इसी क्वेश्चन में दे रखा है, जैसे ये वाला यही हमारे पास है, तो 14 है, तो आर हमारे पास आ गया 7। अब तुम इसको करके देख लेना, हाइट भी इसकी हमारी 24 ही आएगी, ये हमने एच मान लिया, ठीक है। वैसे पूछ के रहा ये देखते हैं, find the cost of white washing the curved surface area. H निकालने की आपको ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि एल और आर हमारे पास पहले ही आ गया है। तो कॉस्ट हमें दे रखी है रुपीज़ दो सौ दस पर हंड्रेड मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो सी एस से तो निकालना ही पड़ेगा। Now C S A, C S A हमारे पास पाई आर एल बाईस बटे सात, आर हमारा सात है, वो पच्चीस है, ये कट गया तो पाँच सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ पूछ क्या रहा है, find the cost of white washing, तो वही लिखेंगे cost of white wash, W W लिख दिया मैंने शॉर्ट फॉर्म में। क्या आ गया भैया, 550 तो स्क्वायर एरिया ही है, 210 पर 100, 210 पर, पर का मतलब बटे में चला जाएगा 100, कर लो, ये आ गया, कट गया ये 1155 रुपीज हमारे पास आंसर इसका आ गया। Now next question, question number 10 कहता है एक जोकर की कैप है, वो किसकी फॉर्म में, कौन की फॉर्म में है, रेडियस उसकी 7 सेंटीमीटर है, देखो रेडियस इसकी भी 7 सेंटीमीटर है और हाइट उसकी यही है, तो ये वाला फिगर मैं यूज कर रहा हूँ, 7 centimetre. Find the area of the sheet required to 10 cap. बेटा अब इसका हम एल निकालेंगे बस पहले, इसमें इतना फ़र्क है, ठीक है। यहाँ पर L square is equal to R square plus के एच स्क्वायर, तो 7 का स्क्वायर, और अभी हमने यही चीज़ ऊपर भी करी थी, तो हमारा इसका जो एल निकल के आया था वो 25 निकल के आया था, तो एल हो गया हमारे पास 25। अब सी एस से निकाल दो, सी एस से of cap pi R L, अभी जो पहले क्वेश्चन में आया था वही निकल के आएगा, बाईस बटे सात, सात गुना पच्चीस, सात से साठ कट गया, पाँच सौ पचास सेंटीमीटर स्क्वायर। तो तो एक कैप का है, ऐसी दस कैप का चाहिए हमें, तो C S A of such ten cap, तो पाँच सौ पचास गुना दस, पाँच पचपन सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास ये क्या कहता है, the area of the base of right circular cone. देखो ये जो जैसे area of the base, base यही ब्लू वाला, ठीक है, ये हमें गिवन है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें गिवन है क्या, एरिया ऑफ बेस क्या है हमारे पास, नाइन पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। और एरिया ऑफ बेस क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, तो पाई आर स्क्वायर आ गया नाइन पाई, पाई से पाई काट दो, नाइन को हम लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर, तो आर हमारे पास आ गया थ्री सेंटीमीटर। और हाइट इसकी चार है, ठीक है, तो हाइट हो गई हमारे पास चार, ये चार हो गई, और रेडियस हो गई हमारे पास थ्री। तो एल निकाल दोगे। अब इस क्वेश्चन को मैं आगे नहीं करा रहा हूँ, इसको अपना आप कर लो। L square is equal to R square plus H square, तो ये are they रखा थ्री, तो ये नाइन हो जाएगा, ये सिक्सटीन हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव आ गया, फाइव का स्क्वायर बन गया, तो एल कितना आ गया अब तुम्हारे पास फाइव। अब एल भी पता है, आर भी पता है, टोटल सरफेस एरिया पूछ रहा है, तो टोटल सरफेस एरिया का फार्मूला तुम्हें पता ही है, pi R L plus R. तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर थ्री, एल तुम्हारा पाँच आ गया, प्लस के थ्री आ गया, तो बाईस गुना तीन गुना आठ बटे सात, ऊपर वाले सबको गुणा करो, सात से भाग कर दो, जो भी आएगा पॉइंट में आएगा उतने सेंटीमीटर स्क्वायर तुम्हारा आंसर इसका आ जाएगा। तो बेटा ये कैलकुलेशन अपना आप करो, आप नाइन्थ क्लास में हो। नाउ ट्वेल्थ क्वेश्चन, देखो ट्वेल्थ क्वेश्चन में कहता है कर्व्ड सरफेस एरिया हमें सी एस से दे रखा है, तो वही according to question C S A, C S A हमें दे रखा है अड़तालीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, और सी एस ए होता क्या है, पाई आर एल होता है ना, अड़तालीस पाई। स्लैंट हाइट भी दे रखी है, यानी एल भी दे रखा हमें, तो देखो पाई से तो पाई काट दो पहले, R as it is, slant height हमें दे रखी है फोर, अड़तालीस, इस फोर से काटेंगे ट्वेल्व, तो आर की वैल्यू आ गई ट्वेल्व सेंटीमीटर। और रेडियस ऑफ बेस ही पूछ रहा था, बस इतना ही पूछ रहा था। तो इस तरह से ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है और साथ ही साथ हमारी वर्कशीट भी कंप्लीट होती है। अब ये वर्कशीट के सभी क्वेश्चन आपको अपनी कॉपी पे साफ-साफ करने हैं और अपने टीचर को सेंड करने हैं, जिस भी तरीके से आप उनको होमवर्क सेंड करते हो। धन्यवाद।